पमर रेखा जो बहुत बड़ी पतविरता है जिनकी आटो पेर सिर्फ पती की सेवा के अलावा कोई कार नहीं करते है अब महाराज हर कथा से सिच्छा मिलती है पमर रेखा बहुत बड़ी पतविरता है पतविरता पतविरता का मतलब क्या होता है पती की आग्या का पालन करें और पती की सेवा करें बैसे अब को लोग आए गई है माता हुआ बैसे हम रोज काते हैं ऐसी माता है कौन सी जो आज पैर सेके आई है कोई है एइ बहुत सिभाई थुए बार माताओ धन्हे माताओ बैसे हमोग के वो पेकार है अब तक ता कल सम कही है ना है बिलकल नहीं कही है कि वो बेकार है जो अपने मनते ही पाइं छोई लेती है सब के कुछ तो सवेरे चार बजे पर मौरत के समय पिछवाई लेती है फोजी खोई लेती है रेगू आके पाइं मेरे सुरताओ माताओ पवर रेखा जो है बहुत बड़ी पति बिरता है अपने पती के अलावा किसी पराई को देखती भी नहीं है लेकिन माराज दुख एक है कि इनके कोई संतान नहीं है और परिछत माराज संतान हर किसी को नसीब भी नहीं होती है कि किसमत बालों को कि किस्मत बालों को मिलता पेटी पेटों का प्लार किस्मत वो किस्मत बालों को मिलता पेटी पेटों का प्लार किस्मत वो होते ही किस्मत बाले है वो होते ही किस्मत बाले जिनका भरा भन्दा किस्मत बालों को मिलता पेटी पेटों का प्लार किस्मत परीचत महराज आज जबाब दिया एक दिन पवर रेखा अपनी पती से बोली सौमे जी ओ सौमे जी एक बात कहें एक नहीं दुए को तो आज मिरा थुड़ा मन ऐसा कर रहा है मन काय को कर रहो का ठिकी खायवे को एक बात कहें सौमे हम एक बात कहना चाथा काओ तो प्यारी तुम काय चिंता कर रही तुम आओ आदमी जिंदा होगे काल शतर करें बेठो है हम जे कह रहे हैं मेरा आंगन में मन नहीं लग रहा है आंगन में मन नहीं लग रहा है तो ऐसो कर लूडो खेल लेओ और नहीं तो पबजी खेल लेओ नहीं इस्टाग्राम पर वीडियो बनाए लेओ को तो यह मन लगन लगन मारानी मारानी मैं मोडर्स जमाने की बात कर रहा हूं अगर मन नहीं लग रहा है तो लूडो खेल लूडो इमें बहुत जल्दी टाइम पास होते है एक बात कहें तुम्हें यह पता है कि मेरे कोई संतान नहीं है बहे तो बात हम खोदे कश्ट में संतान नहीं तो मरे जाद सूक के छुआरे वे गए तुमसे ज्यादा चिन्था तो हमें स्वामी आज मेरा मन ऐसा कर रहा है की हम बगियां में गुमे आएं बगियां गोभफे को मन कर रहा हमने जाने कौ ello आज देलिया बगेरा में घुमें चलेओ जंबू कसमछ बगेरा बगिया में चलियाओ जग्के तब बैले बाए जाओ पीछे रहसमुडी को लिबाए जाओ जन्नी लम्ये लिबाए जाओ सबे लिबाए जाओ संगया घुमे आओ तुम्हें काकमई मेरे स्रोताओ आज महराज महराज से जैसे यह का है कि मेरा आगन में मन नहीं लगता माता बेन भाई बंदू एक बहुत संदर बात बता दें अगर संतान घर में होती है ना तो उसके सहारे से अपना जीबन्यापन लोग कर लेती हो लिया करते हैं मन में आंगन में मन नहीं लग रहा है रोते हुए चल दे दी है कहती है सौमी अगर आपकी इच्छा हो जाए तो हम बाग में चली जाएं